हेलो दोस्तों, आज की कहानी का शीर्षक है सम्मान की लड़ाई, एक बहू की कहानी। एक गांव में सविता नाम की एक महिला रहती थी। उसकी शादी राजेश से हुई थी। राजेश की मां रमा अपने बेटे को बहुत प्यार करती थी, लेकिन उसे अपनी बहू सविता से हमेशा शिकायत रहती थी। रमा का मानना था कि सविता उनके परिवार के रीति रिवाजों को नहीं मानती और घर के कामों में लापरवाही बरतती है। रमा ने सविता पर हर छोटी बात के लिए ताने कसना शुरू कर दिया। वह सविता को लगातार काम करने पर मजबूर करती, चाहे वह कितना भी थकी हो। रमा ने उसे खाना बनाते समय छोटी छोटी गलतियों पर भी डांटा और कभी-कभी तो बिना वजह ही चिल्लाने लगती। सविता ने कई बार राजेश से अपनी परेशानी साझा की, लेकिन वह अपनी मां का विरोध करने से डरता था। वह हमेशा कहता, मां बूढ़ी है, थोड़ा सहन कर लो। सविता ने समझौता करने की कोशिश की, लेकिन रमा का अत्याचार दिन ब दिन बढ़ता ही गया। एक दिन सविता की सहेली सीमा उससे मिलने आई। सविता ने अपने दिल की सारी बातें सीमा को बताईं। सीमा ने सविता को सलाह दी कि वह अपने अधिकारों के लिए खड़ी हो और किसी को भी अपनी गरिमा को ठेस न पहुंचाने दे। सविता ने सीमा की सलाह मानकर खुद को मजबूत किया। एक दिन जब रमा ने उसे बेवजह डांटना शुरू किया तो सविता ने शांतिपूर्वक लेकिन दृढ़ता से कहा, मांग जी, मैं आपके प्रति सम्मान रखती हूँ, लेकिन मैं भी इस घर की सदस्य हूँ और मेरा भी सम्मान होना चाहिए। मैं आपके हर आदेश को मानूंगी, लेकिन इस तरह का व्यवहार अब सहन नहीं करूंगी। रमा को सविता के इस नए रूप से हैरानी हुई, लेकिन धीरे धीरे उसे एहसास हुआ कि उसने सविता के साथ बहुत गलत किया है। उसने सविता से माफी मांगी और वादा किया कि अब वह उसे अपनी बेटी की तरह मानेंगी। समय के साथ दोनों के बीच का रिश्ता सुधरने लगा और घर में खुशी लौट आई। इस कहानी से यह सीखने को मिलता है कि खुद के सम्मान और अधिकारों के लिए खड़ा होना आवश्यक है, चाहे परिस्थितियां कैसी भी हों।